नमस्कार, मेरा नाम ब्रिज द्विवेदी है, आप देख रहे हैं Live Law. नफरती बयानों यानी hate speech को लेकर supreme court ने तल्ख टिप्पणी की है। जस्टिस के एम जोसेफ ने कहा, हर रोज टीवी और सार्वजनिक मंचों पर नफरत फैलाने वाले बयान दिए जा रहे हैं, क्या ऐसे लोग खुद पर कंट्रोल नहीं रख सकते? कोर्ट ने पूर्व प्रधानमंत्री जवाहरलाल नेहरू और अटल बिहारी वाजपेयी के भाषणों का भी जिक्र किया और कहा, उनके भाषणों को सुनने के लिए दूर दराज के इलाकों से लोग इकट्ठा होते थे। गो टू पाकिस्तान जैसे बयानों से नियमित रूप से गरिमा को तोड़ा जाता है। अब हम कहां पहुंच गए हैं? अदालत ने आगे कहा कि जिस वक्त राजनीति और धर्म अलग हो जाएंगे और नेता राजनीति में धर्म का उपयोग करना बंद कर देंगे, ऐसे भाषण समाप्त हो जाएंगे। हम अपने हालिया फैसलों में भी कह चुके हैं कि पॉलिटिक्स को राजनीति के साथ मिलाना लोकतंत्र के लिए खतरनाक है। जस्टिस के एम जोसेफ और जस्टिस बीवी नागरत्ना की बेंच ने hate speech को लेकर आपत्ति जताई और कहा कि हर दिन कुछ लोग टीवी और सार्वजनिक मंचों पर दूसरों को बदनाम करने के लिए भाषण दे रहे हैं, इस पर रोक लगनी चाहिए। अदालतें कितने लोगों के खिलाफ अवमानना की कार्रवाई शुरू कर सकती है। जस्टिस के एम जोसेफ ने मामले में maharashtra राज्य सरकार के रवैये को लेकर कहा, राज्य नपुंसक हैं, वे समय पर काम नहीं करते। जब राज्य ऐसे मसलों पर चुप्पी साध लेंगे तो फिर उनके होने का मतलब क्या है। बेंच एक अवमानना याचिका पर सुनवाई कर रही थी। शाहीन अब्दुल्ला ने hate speech पर रोक लगाने की मांग करते हुए याचिका दायर की थी। याचिका में कहा गया था कि supreme court के आदेश के बावजूद hate speech पर रोक नहीं लगी है। हिंदू संगठन अभी भी hate speech दे रहे हैं। maharashtra सरकार विफल रही है। maharashtra सरकार के खिलाफ अवमानना की कार्रवाई की जाए। supreme court ने maharashtra सरकार से इस पर जवाब मांगा है। मामले में अगली सुनवाई 28 अप्रैल को होगी। इसी तरह के legal updates पाने के लिए Live Law को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकॉन पर क्लिक करना ना भूलें। साथ ही कानून से जुड़ी खबरें पढ़ने के लिए आप Live Law की हिंदी और इंग्लिश वेबसाइट पर विजिट कर सकते हैं। लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है। शुक्रिया।